हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जानें मध्यप्रदेश पुलिस एसआई तथा आरक्षक भर्ती।
2019 के लिए जानकारी है, जानते हैं पूरी जानकारी। पुलिस भर्ती आने वाली है और इसके लिए एक नोटिफिकेशन भी आया है, क्या वह सच है और पुलिस महानिदेशक ने इसके बारे में क्या जानकारी दी है, चलिए देखते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मध्यप्रदेश पुलिस एसआई तथा आरक्षक भर्ती मुख्यमंत्री की उप समिति एजेंसी तय नहीं कर पाई है अभी तक के भर्ती के बारे में कि कितने पद निकाले जाएंगे और कब से भर्ती ली जाएगी। 14 अक्टूबर 2019 को खबर आई है। प्रदेश की राजधानी भोपाल से खबर है, युवाओं को सरकारी नौकरियों के अवसर एवं रिक्त पदों पर अभियान चलाकर भर्ती करने का वादा करके सरकार में आई कांग्रेस के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने पुलिस भर्ती के लिए उप समिति का गठन तो कर दिया था, परंतु मुख्यमंत्री की उप समिति अब तक एजेंसी का चयन तक नहीं कर पाई। लगातार दूसरा साल पूरा बीतने को है और इसी के साथ सरकार के प्रति आक्रोश बढ़ता जा रहा है बेरोजगार युवाओं का। हर साल पाँच पाँच हजार भर्ती होनी थी। वरिष्ठ पत्रकार श्री रविंद्र कैलासिया की रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश पुलिस में तिरानवे हजार से ज़्यादा पुलिस बल व छब्बीस हजार से ज़्यादा एसएफ के जवान हैं। इस तरह प्रदेश में करीब एक लाख बीस हजार पुलिसकर्मी हैं, जिनमें से सैकड़ों जवान व पुलिस अधिकारी हर साल सेवानिवृत्त भी होते हैं। बिल्कुल सही बात है। शिवराज सरकार ने हर साल पाँच पाँच हजार जवानों की भर्ती का लक्ष्य रखा था, लेकिन चुनावी वर्ष 2018 में तत्कालीन सरकार ने पुलिस भर्ती को लेकर विचार ही नहीं किया, इसलिए उस समय कोई भर्ती नहीं हो पाई। लेकिन 2019 में यह भर्ती निकलना था और इसके लिए पीईबी ने नोटिफिकेशन जारी भी कर दिया था कि अगस्त तक इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। कमलनाथ एक उप समिति बनाकर भूल गए हैं। कांग्रेस ने सरकार में आते ही प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के माध्यम से भर्ती परीक्षा का आयोजन स्थगित कर दिया और मंत्रिमंडलीय उप समिति बनाकर भर्ती परीक्षा की प्रक्रिया तय करने का फैसला लिया था। इस कारण 2019 में अब तक पुलिस भर्ती का कोई फैसला नहीं हो सका है। मालूम हो कि पुलिस के आरक्षक और उप निरीक्षकों की भर्ती परीक्षा के लिए 2017 में अंतिम विज्ञापन जारी किया गया था, जिसका परिणाम 2018 में आया था। लेकिन 2018 तथा 2019 में अभी तक कोई भी नई वैकेंसी नहीं निकली है। 2020 में रिक्त पदों का आंकड़ा और बढ़ जाएगा। प्रदेश में पदोन्नति प्रक्रिया थमी होने से अन्य शासकीय कर्मचारियों की तरह पुलिस में भी सिपाही से लेकर डीएसपी तक की पदोन्नति रुकी है। वहीं राज्य सरकार ने सेवानिवृत्ति की आयु सीमा 2 साल बढ़ा दी थी, जिससे मार्च 2020 के बाद पुलिसकर्मियों के सेवानिवृत्त होने का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। तब रिक्त पदों की संख्या महीने दर महीने बढ़ेगी, स्वाभाविक बात है। सूत्रों के अनुसार अभी पुलिस में करीब 80 उप निरीक्षकों तथा लगभग 3000 आरक्षक की जरूरत है। भर्ती परीक्षा तय नहीं होने की स्थिति में यह आंकड़ा मार्च 2020 के बाद और बढ़ेगा। सरकार के फैसले के बाद होगी भर्ती परीक्षा।
पुलिस उप निरीक्षक और आरक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर सरकार की मंत्रिमंडलीय उप समिति का फैसला आने के बाद ही प्रक्रिया शुरू होगी। के एन तिवारी, विशेष महानिदेशक पुलिस चयन व भर्ती। तो मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक हैं जो चयन करते हैं, भर्ती करते हैं, के एन तिवारी जी। इन्होंने मीडिया को बताया है कि अभी तक सरकार ने किसी भी प्रकार की कोई वैकेंसी पुलिस एसआई तथा पुलिस आरक्षक की नहीं निकाली है, लेकिन बीच में एक खबर वायरल हो रही है कि चौदह हज़ार से अधिक पद के लिए नोटिफिकेशन आ गया है। इस प्रकार से नोटिफिकेशन आया है, उसमें फॉर्म भरने की प्रारंभिक तारीख 25 अक्टूबर 2019 बताई जा रही है और अंतिम तारीख 24 नवंबर 2019 बताई जा रही है। तो ये क्या आपको सच लगता है? बिल्कुल सच नहीं है। मेरे पास इसका नोटिफिकेशन पड़ा है, लेकिन मैंने इसके बारे में आपको जानकारी नहीं दी है। क्यों? क्योंकि यह खबर पूरी तरह से गलत है। आप जिस भी सोशल मीडिया या यूट्यूब के माध्यम से इस भर्ती का अपडेट जान रहे होंगे वह बिल्कुल गलत है। मैंने कुछ दिनों पहले ही पुलिस भर्ती से संबंधित एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें कहा था कि प्रदेश में लगभग दो लाख पद अभी खाली पड़े हैं और शिक्षित बेरोजगारों ने मुख्यमंत्री कमलनाथ जी को ज्ञापन सौंपा है। अब उसके बाद सीएम कमलनाथ क्या करेंगे वह उनके हाथ में होगा। लेकिन फिर इसी के तारतम्य में पुलिस महानिदेशक ने इस प्रकार से अपडेट दिया है कि सरकार ने उप समिति बनाई है। अब उप समिति ने अभी तक यह तय नहीं कर पाया है कि कितनी भर्ती होगी और कब से भर्तियां होंगी। तो जो ये खबर आ रही है कि इतने पदों पर इतने तारीखों से भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी, यह खबर गलत है। आप कृपया ध्यान न दें। अभी तक किसी भी प्रकार की कोई भर्ती नहीं आई है, चाहे तो आप पीईबी के नोटिफिकेशन पर भी देख सकते हैं। तो यह जानकारी आप सभी को देनी थी जो मैंने वीडियो के माध्यम से दी है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और त्यौहारी सीजन में आप यदि अमेजन से किसी भी प्रकार का कोई प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट हो, कपड़े हो, जूते हो, ज्वेलरी हो, साड़ियाँ हो, तो कुछ भी आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाके खरीद सकते हैं। आपको अच्छे-अच्छे प्रोडक्ट मिलेंगे और ज़्यादा ऑफरों के साथ। तो इस प्रकार से जानकारी थी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।